हलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका माईलो फैमिली चैनल में इस वीडियो में आज हम एक बार फिर से डिस्कुस करेंगे कुछ ऐसे फूड आइटम्स के बारे में जिन्हें आपको प्रेगनेंसी में पूरी तरह से अवॉइड करना चाहिए प्रेगनेंट मदर्स को एक हेल्दी डायट करनी चाहिए ये तो हम सबको भी पता है लेकिन कई सारे ऐसे फूड आइटम्स, फूड इंग्रीडियंस और बेवरेजिस होते हैं जो हेल्दी होते हुए भी प्रेगनेंसी में आपको इंटेक नहीं करने चाहिए इनका इंटेक कर फ्रेगनेंसी में आलकोहॉल is a big no-no आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आलकोहॉल कंजम्शन से आपके अंगॉन बेवी को ब्रेइन डामेज और डेवलाप्मेंटल इशूस हो सकते हैं ये फीटिस में अननेसेसरी इंग्जाइटी क्रियेट करता है जो बच्चे के बिल्कुल भी ठीक नहीं है हिंग या asafetida हिंग हमारे इंडियन किचन का एक सबसे इंग्रीडियन माना चाता है लेकिन फ्रेगनेंसी में आपको इसे खाने से परहेज करना चाहिए असल में हिंग फ्रेगनेंट विमन की बॉड़ी में ब्लड प्रेशर कंट्रोल से जूड अधाम लगा देनी चाहिए आपको शाद पता नहीं होगा कि कॉफी में पाए जाने वाला क्याफीन आपके stress और anxiety का लेवल बढ़ा देता है जिसके वजह से आपके unwanted baby पर बहुत negative असर पड़ता है अलोवेरा प्रेगनेंसी में अलोवेरा-based skincare products का use करने तक तो ठीक है लेकि इसे condition में कई बार miscarriage भी हो जाता है Drumsticks Vitamin C, A, iron, potassium और calcium से भरपूर drumstick Nutrition का ख़जाना है और सभी age group के लोगों के लिए super food है लेकिन pregnancy में इसका सेवन आपके लिए risky हो सकता है कई बार इसका सेवन करने से miscarriage की भी नौबत आजाती है तो इस वीडियो में आपको पता चल ही गया होगा कि pregnancy में आपको किन-किन चीजों से दूर रहना है लेकिन साथ ही साथ इस बात का भी खयाल रखें कि healthy diet ले, खुद को hydrated रखें और physically active रहने की कोशिश करें ताकि आपके pregnancy और delivery का जो पूरा experience है वो बिल्कुल soothing और easy हो जाए उमीद है आपको आपके सभी सवालों का जवाब मिल गया होगा और हमारी वीडियो भी आपको पसंद आई होगी अगर आपको ऐसे ही और expert advisors चाहिए तो हमारे Milo चानल को subscribe करें और अगर आपको चाहिए online expert consultation, free baby diet chart या आनने कोई भी जूल जो आपकी मदद करें तो download करें Milo आप